IIT-JEE Mains और JEE Advanced Mathematics की आपको तैयारी करवाई जा रही है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम पूरे सिलेबस को पांच चंक्स में डिवाइड कर चुके हैं, coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री। हमने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री को किया है खत्म और अब हम कैलकुलस, relations and functions पढ़ रहे हैं और अब रिलेशंस को खत्म कर कर हम आ चुके हैं functions पर। आज functions की अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करेंगे और देखेंगे कि चीज़ें कैसे वर्कआउट होती हैं। तो गौर से सुनते जाइएगा, बहुत काम की बातें हम करेंगे। हम एक 100% free of cost quality online education platform है किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। विद that आज क्या चीज़ें अनफोल्ड होती हैं गौर से सुनिएगा। सबसे पहली, सबसे ज़रूरी, सबसे काम की बात, मैं आपको function की अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करवाने की कोशिश कर रहा हूँ, पर पहले हम function समझें उससे पहले थोड़ा सा mapping के थ्रू मैं आपको आइडिया देने की कोशिश करता हूँ कि एग्जैक्टली functions कैसे और क्यों ऐसे बनाए गए हैं और वो ऐसे क्यों बिहेव करते हैं। तो गौर से सुनिएगा। जैसे कि मान लो ये आपके पास दो सेट्स हैं, है ना, ये है सेट ए और ये है सेट बी। अब मैं रिलेशन को थोड़ा असाइड रख रहा हूँ। मैं सच कहूँ तो function रिलेशन का ही एक सबसेट है। मतलब अगर रिलेशंस पे कुछ कंस्ट्रेंट्स इंपोज कर दिए जाएं, रिलेशन की परिभाषाओं में कुछ थोड़े से लिमिटेशंस लगा दिए जाएं या रिलेशन को थोड़ा सा रिफाइन कर दिया जाए तो वो function बन जाता है। एग्जैक्टली function होता क्या है, कैसे चीज़ें होती हैं, ज़रा उस पर बात करते हैं, गौर से सुनना। जैसे मान लो मेरे पास सेट ए में कुछ एलिमेंट्स हैं, मेरे पास सेट ए में कुछ एलिमेंट्स हैं, जैसे कि एक एलिमेंट है वन, एक एलिमेंट है टू, एक एलिमेंट है थ्री और एक एलिमेंट है फोर। इसी तरीके से मान लो सेट ए में कुछ और भी एलिमेंट्स हैं, जैसे फोर के बाद मैं यहाँ पर फोर के बजाय ले लेता हूँ let's say minus one और जीरो, है ना। इस तरीके से हमने कुछ एलिमेंट्स लिए। सेट बी में भी मैं कुछ एलिमेंट्स ले लेता हूँ और सेट बी में जो मैं एलिमेंट्स लेता हूँ वो किस तरीके से ले ले रहा हूँ, जैसे कि मान लो मैं बोल देता हूँ जीरो, फिर मैं ले लेता हूँ वन, फिर मैं ले लेता हूँ let's say four, फिर मैं ले लेता हूँ नाइन और फिर मैं ले लेता हूँ let's say sixteen. I hope आप सुन रहे हैं ध्यान से। अब अगर मैं एक इस पर एक एक कंडीशन, एक एक कंस्ट्रेंट, एक परिभाषा अप्लाई करूं किस तरीके से कि सर इस एलिमेंट, इस इस सेट के जो एलिमेंट्स हैं उनका स्क्वायर अगर आप करें तो उनकी mapping इस सेट के एलिमेंट से की जाएगी। मतलब मैंने एक function, एक रिलेशन अप्लाई किया जिसको अब स्पेसिफिकली मैं function कहने में थोड़ा सा इंटरेस्टेड हूँ, और उसको function कहने में इसलिए इंटरेस्टेड हूँ क्योंकि मैं उस पर एक ऐसी परिभाषा अप्लाई कर रहा हूँ कि मैं क्या करूँगा, मैं एक छोटा सा काम ये करूँगा कि मैं यहाँ पर मौजूद जो भी एलिमेंट्स हैं उनका स्क्वायर करूँगा और देखूंगा कि वो यहाँ पर स्क्वायर मौजूद है या नहीं, और उनसे इनकी mapping करूँगा। जैसे कि मैंने क्या किया, जैसे कि मैंने वन का स्क्वायर किया तो वन का स्क्वायर कितना होता है वन, तो ये वन की वन से mapping होगी। जैसे कि हमने टू का स्क्वायर किया और वो कितना आता है फोर, तो इसकी mapping होगी। फिर क्या किया, फिर थ्री का स्क्वायर किया जो कि कितना आता है नाइन, वो mapping यहाँ हो जा रही है। जैसे कि हमने माइनस वन का स्क्वायर किया जो कि क्या होता है वन, तो वो mapping वापस यहाँ हो जा रही है। फिर हमने क्या किया, फिर हमने जीरो का स्क्वायर किया और वो mapping यहाँ हो जा रही है।
सर 16 की mapping नहीं हो पाई तो कोई परेशानी नहीं है, जो हो रहा है जो नहीं हो रहा है, जो हो रहा है जो होने दो, जो नहीं हो रहा है वो मत होने दो, कोई परेशानी नहीं। अब ये क्या है, ये क्यों पढ़ा है सर आपने और ये क्यों किया? मैं अपने नॉलेज, अपने ज्ञान, अपने अनुभव से कहना चाहता हूं कि ये एक function है। सर आप क्यों इसे एक function कह रहे हो? आपके क्या पैरामीटर हैं, आपके क्या you know conditions हैं, आपका क्या क्राइटेरिया है कि आप उसके बेसिस पे इसे function कहना चाह रहे हो? ये तो हमें रिलेशन की तरह ही दिख रहा है। ये बेशक एक रिलेशन है, but to be more specific, to be more precise, to be more accurate, मैं कहूंगा कि ये ज़्यादातर और क्लियरर मैनर में एक function है। क्यों ये function है, इस परिभाषा को थोड़ा समझते हैं। हमने चुना एक सेट ए, है ना। हमने जब सेट ए चुना तो सेट ए के अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स थे? सेट ए के पास थे माइनस वन, जीरो, वन, टू और थ्री, है ना। फिर हम गए सेट बी के पास और सेट बी से पूछा कि आपके पास कौन-कौन से एलिमेंट्स थे, तो सेट बी ने कहा कि मेरे पास एलिमेंट्स हैं जीरो, वन, फोर और सिक्सटीन। I hope आपको दिख रहा है। अब मैंने ए से बी में जब ये function अप्लाई किया तो उस function में मुझे जो पेयरिंग मिली है उनकी मैं थोड़ी सी आपसे बात करना चाह रहा हूँ। ये जो होता है, I hope आप जानते हैं, रिलेशन में भी और यहाँ भी function में भी हम इस सेट को क्या कहते हैं, हम इस सेट को कहते हैं डोमेन। I hope आपको ये बात याद है। ये जो सेट होता है आपका, जब आपने ए से बी में mapping की है तो इस आप सेट को कहते हैं कोडोमेन। क्या ये बातें तो आप सभी को याद हैं? I hope आप इन सारी बातों से सहमत भी हैं। क्यों ये सारी बातें हो रही हैं, सुनिएगा ध्यान से। क्या आप सब ये जानते हैं कि सर डोमेन के एलिमेंट्स की mapping को डोमेन के एलिमेंट से होती है? बिल्कुल होती है। अब इसे आप क्यों function कह रहे हो, इसे किन हालातों में function कह रहे हो, वो हम समझने जा रहे हैं। गौर से सुनना। function की परिभाषा में पहला फैक्टर आता है कि सारे एलिमेंट्स, सारे एलिमेंट्स डोमेन सेट के जो हैं उनकी एक यूनिक इमेज होनी चाहिए को डोमेन सेट में। क्या कह रहा हूं मैं? मैं कह रहा हूं all the elements. Mind everyone, मैं एक एक शब्द को बहुत साफ साफ आपसे कह रहा हूं। पहला वर्ड जो निकल कर आया ऑल द एलिमेंट्स, है ना, of which set, of the domain set. तो जो डोमेन सेट के आप सारे एलिमेंट्स उठाते हैं, सुनिएगा ये परिभाषा बहुत इंपॉर्टेंट है, हैव और हैज अ यूनिक इमेज। इसका क्या मतलब होता है सर यूनिक इमेज का, इस पर भी बात कर लेंगे। It should have a unique image in the codomain set. मैं सच कहूँ ना तो बस इतनी ही इसकी परिभाषा है और इतना ही इसके लिए काफी है। ये परिभाषा क्यों है और ये परिभाषा क्यों काफी है, जरा वो समझने और सोचने की कोशिश करते हैं। सुनिएगा ध्यान से। ये जो है आपका डोमेन सेट है, इसके सारे एलिमेंट्स, इसके सारे एलिमेंट मतलब वन, टू, थ्री, माइनस वन और जीरो, इसमें जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सब की, उन सब की यूनिक इमेज मिलनी चाहिए। यूनिक इमेज पर मैं आ रहा हूं, पर पहले देखो मैंने वन को पूछा तो हाँ उसकी mapping हो गई, टू की हो गई, थ्री की हो गई, माइनस वन की हो गई, जीरो की हो गई। क्या डोमेन सेट में मौजूद सारे एलिमेंट्स की mapping में कर पाए? जैसे मान लो अगर इसमें एक और एलिमेंट होता है लेट्स से फाइव, लेकिन फाइव के लिए जैसे स्क्वायर अप्लाई किया तो ट्वेंटी फाइव, पर यहाँ ट्वेंटी फाइव नहीं दिख रहा है, तो क्या मैं फाइव की mapping कर पाता?
मैं जानता हूं सर 5 का स्क्वायर 25 होता है, लेकिन वो 25 यहाँ मौजूद ही नहीं है, तो मैं 5 को मैप नहीं कर पाता। उस केस में बेशक ये एक रिलेशन होता, लेकिन ये एक function नहीं होता, क्योंकि function की डेफिनेशन को फुलफिल करने के लिए एक सबसे जरूरी पहला क्राइटेरिया है कि आपके डोमेन सेट के सारे ही एलिमेंट्स की इमेजेस होनी चाहिए, और रादर वो यूनिक होनी चाहिए। यूनिक क्या होगी वो समझेंगे, पर यहां पर कोई भी एलिमेंट ऐसा ना हो जिसकी इमेज नहीं है। यहां पर जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी इमेजेस होनी चाहिए। पहली डेफिनेशन क्लियर हो रही है क्या? कोई दिक्कत? सर इससे क्या आप ये नहीं सोच रहे हो कि 16 भी की भी mapping होनी चाहिए थी? नहीं, मैंने ऐसा नहीं कहा, आपने शायद मिस इंटरप्रेट किया। मैंने ऐसा नहीं कहा कि कोडोमेन में मौजूद सारे एलिमेंट्स की प्री इमेजेस होनी चाहिए। अगर ये इमेजेस हैं तो ये प्री इमेजेस हैं, तो मैंने ऐसा नहीं कहा कि यहाँ पर मौजूद सारे एलिमेंट्स की प्री इमेजेस होनी चाहिए। यहाँ पर मौजूद कुछ एलिमेंट्स की प्री इमेजेस हो भी सकती हैं और कुछ की नहीं भी हो सकती हैं, चलेगा, इट इज एब्सोल्युटली फाइन। क्या नहीं चलेगा? पहली कंडीशन, अगर डोमेन में कोई एलिमेंट है तो उसकी यूनिक इमेज हो। अब यूनिक इमेज का क्या मतलब है? यूनिक इमेज का मतलब गौर से सुना, यूनिक इमेज का मतलब है कि सर मैं कल को कहूं, मान लो इस एग्जाम्पल पे तो बात नहीं बन रही, पर कल को मैं कहूं कि सर 3 को आप 9 से मैप करें और 3 को एक और टर्म से मैप कर दिया, लेट्स से कहीं भी कहीं पर ले जाकर मैंने 18 से, तो 3 के साथ आपने एम्बिग्यूटी ला दी कि 3 पर जब आपने function अप्लाई किया होगा, अभी थोड़ी देर के लिए एक्स स्क्वायर को भूल जाओ, समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ कि 3 को जब मैंने मैप किया तो आपने 3 को 9 से भी मैप कर दिया और 3 को 18 से भी मैप कर दिया, तो आपने 3 की दो इमेजेस बना दी। 3 की कितनी इमेजेस होनी चाहिए सर? सर 3 की या रादर डोमेन में मौजूद हर एलिमेंट की यूनिक इमेज होनी चाहिए। आप समझो ना, 1 को जाके पूछो इसकी कितनी इमेज है, सर 1 की एक ही इमेज है 1, माइनस वन को जाके पूछो उसकी कितनी इमेज है, उसकी एक ही इमेज है 1। सर आप कैसी बात कर रहे हो, 1 और माइनस वन दोनों की एक इमेज है 1। हाँ तो ठीक है ना, क्या गलत किया हमने? फिर से सुनिए आप, मैं 1 के पास गया, इससे पूछा कि आपकी इमेज है, उसने कहा है, मैंने पूछा कितनी, उसने बोला एक ही है, बात खत्म, बस इतना ही तो चाहिए। ये तो मैंने कभी नहीं कहा ना कि कोडोमेन में कोई एलिमेंट अगर मौजूद है तो उसकी प्री इमेज भी यूनिक होनी चाहिए, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं कहा मैंने। ये आपके मुगालते हैं, ये आपके एजम्पशंस हैं, आपकी गलत फहमियां हैं जो आप शायद पाल लें, पर इस बात को गौर से सुना, मेरा मैटर ऑफ कंसर्न है दो बातें। क्या कि डोमेन में कोई भी एलिमेंट अगर मैं चुनूं तो मुझे उसकी इमेज दिखनी चाहिए। दूसरी बात, अगर उसकी इमेज दिख रही है तो वो यूनिक होनी चाहिए, मतलब एक ही होनी चाहिए, एक से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। क्या आपको बात समझ आई? बस इतनी सी बात है। देखो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, इसको समझाने की थोड़ी और अच्छे से कोशिश करता हूँ ताकि आपको चीज़ें क्लियरली समझ आए। जैसे मान लो मैं एक सिनेरियो बनाकर यहाँ पर आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, जैसे कि ये आपका एक दो सेट है, है ना।
यहाँ पर एलिमेंट्स हैं वन टू थ्री और यहाँ पर है let's say four five six. आपने कोई ना कोई कंडीशन अप्लाई की होगी और ये रिलेशन अप्लाई किया कि सर वन की आपने फाइव से mapping कर दी, टू की आपने फोर से mapping कर दी। सर यहाँ पे थ्री खाली रह गया, यहाँ पर थ्री खाली रह गया तो गड़बड़ है, गड़बड़ है, ये एक function नहीं है, this is not a function. ऐसा क्यों कह रहे हो सर? ये एक function इसलिए नहीं है क्योंकि आपने थ्री के लिए तो कोई mapping ही नहीं की ना। अगर ये आपका डोमेन है, अगर ये वाला जो सेट आपका डोमेन सेट है, तो इसमें मौजूद हर एलिमेंट की mapping होनी चाहिए। क्या पहली बात तो ये समझ आई? ठीक है सर। और क्या कारण हो सकते हैं किसी function के function ना होने के? एक और कारण जो मैं समझाना चाह रहा हूं जो हो सकता है वो ये कि जैसे मान लो ये आपका यहां से आपने ये उठाया है ना, ये आपने फिर से एक और एग्जाम्पल लेने की कोशिश की और समझने की कोशिश की है ना। एक और एग्जाम्पल, ये आपका डोमेन है और ये आपका भाई क्या है, कोडोमेन। तो यहाँ पर क्या सर, यहाँ पर गौर से सुनना, जैसे ये डोमेन और कोडोमेन है। अब क्या यहाँ पर फिर से कुछ एलिमेंट्स हैं आपके पास वन टू और थ्री, यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स हैं फोर फाइव और सिक्स। सर देखो मैंने क्या किया, मैंने वन की mapping फोर से कर दी, टू की mapping फोर से कर दी और थ्री की mapping फाइव से कर दी और टू की mapping सिक्स से कर दी। अब तो सर आपने बोला था कि डोमेन में मौजूद हर एलिमेंट की mapping हो जानी चाहिए, तो देखो इस बार तो हमने इसकी डोमेन में मौजूद हर एलिमेंट की mapping कर दी है। अब तो ये function होगा ना, अब तो मैं इसे function कह सकता हूँ। मैं कहूँगा जी नहीं, आप अभी भी इसे function नहीं कह सकते। सर इस बार क्या गड़बड़ है, क्या आप सोच पा रहे हो इस बार क्या गड़बड़ है? सर इस बार जो आपने गड़बड़ करी है ना वो कुछ ऐसी करी है कि आप जरा वन को देखो, वन की एक यूनिक इमेज है फोर, अच्छी बात है। थ्री को देखो, थ्री की एक यूनिक इमेज है फाइव, बहुत अच्छी बात है। लेकिन टू के साथ आपने प्रॉब्लम कर दी है, टू के साथ आपने ये प्रॉब्लम कर दी है कि टू की आपने एक इमेज तो फोर और एक इमेज सिक्स बना दी है। अरे साहब टू की दो इमेजेस कैसे हो सकती हैं? आपने टू की दो इमेजेस बना दी हैं, कौन कौन सी, फोर और सिक्स। और function की परिभाषा क्या है कि डोमेन में मौजूद एलिमेंट्स की यूनिक इमेज होनी चाहिए, मतलब एक ही इमेज होनी चाहिए। परेशानी समझ आ रही है आपको? तो बिल्कुल सर ये गलत है, टू की एक ही इमेज होगी, या तो फोर या सिक्स, दो नहीं हो सकती है ना। तो फिर से आपने इसे function का डेफिनेशन का वायलेशन यहाँ पर दिखाया है। क्या आपको बातें और परिभाषाएं समझ आ रही हैं? कोई दिक्कत तो नहीं, बस ये दो बातों का ध्यान रखना है। अगर ये आपने इंश्योर किया तो बेशक आप उसे कहेंगे function. थोड़ा और टेक्निकली या डेफिनेशन वाइज समझ लेते हैं। function जो होता है एक स्पेशल टाइप का रिलेशन है, वो है रिलेशन ही बट एक खास तरीके का। क्या उसमें क्या कंडीशन लग रही है? एक function या जो आप mapping कहते हो सेट ए से सेट बी में, वो एक रिलेशन है ए से बी में एक खास प्रॉपर्टी, एक खास एट्रीब्यूट के साथ कि सर अगर आपने ए में से कोई एलिमेंट चुना तो उसके लिए one and only one element of B होना चाहिए, मतलब आपके ए के लिए इकलौता एक ही mapping होनी चाहिए। दूसरी बात, दूसरी बात, इस सेट ए में मौजूद जो कि आपका डोमेन होता है उसके सारे एलिमेंट्स की mapping होनी चाहिए, मतलब उसके हर एक एलिमेंट की mapping होनी चाहिए, और वो कैसी होनी चाहिए? यूनिक। क्या ये बात आप समझ पा रहे हो? इन अदर वर्ड्स, इसे सुनिएगा, एक और परिभाषा है। एक function f एक तरह का रिलेशन है एक नॉन एम्प्टी सेट ए से एक नॉन एम्प्टी सेट बी में, इस तरीके से कि जो आपके ए का डोमेन है, आई होप आपके function का जो डोमेन है जो कि है सेट ए, उसमें कोई भी दो डिस्टिंक्ट कोई भी दो डिस्टिंक्ट ऑर्डर्ड पेयर्स ना हो। समझ पा रहे हैं आप लोग? इस बात को मैं समझाने की कोशिश करता हूं। Have the same first element, मतलब कभी भी ऐसा ना हो कि अगर मेरे पास लेट्स से आपका ये है ए और ये है बी, वो यही बात कहने की कोशिश कर रहा है, ये उसने ऑर्डर्ड पेयर फॉर्मेट में बात आपसे कही। जैसे ये है आपका सेट ए, ये आपका सेट बी। सेट ए को आप क्या कहते हैं सर? सेट ए को हम कहते हैं डोमेन, और सेट बी को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं कोडोमेन। अब वो आपको ये समझाना चाह रहा है कि सेट ए में कुछ एलिमेंट्स हैं, जैसे कि क्या है, जैसे कि है वन, टू और थ्री, है ना। यहाँ पर let's say A, A B C के बजाय कुछ और ही कह लेते हैं, लेट्स से थ्री, नाइन और लेट्स से सेवन, है ना। अब अगर मैं mapping करता हूँ, मैं कुछ मैपिंग्स करता हूँ, मैं कुछ ऑर्डर्ड पेयर्स बनाता हूँ, तो जैसे एक मैंने ऑर्डर्ड पेयर बनाया, मैंने एक function लिखा है ना ए से बी में, तो मैंने एक ऑर्डर्ड पेयर बनाया क्या वन कॉमा थ्री, एक ऑर्डर्ड पेयर बनाया लेट्स से टू कॉमा नाइन, एक ऑर्डर्ड पेयर बनाया लेट्स से थ्री कॉमा सेवन, और इसमें मैंने एक और ऑर्डर्ड पेयर बना दिया लेट्स से वन कॉमा नाइन। तो उनका कहना इतना सा है आपसे बस कि आप इस बात का ध्यान रखना कि अगर आप इसे function कहना चाह रहे हैं तो आपको जो फर्स्ट एलिमेंट मिले ना उसकी डुप्लीकेसी ना हो, वो फर्स्ट एलिमेंट एक ही बार आए, मतलब सेकंड एलिमेंट का रिपीटेशन चलेगा क्या? चलेगा, लेकिन फर्स्ट एलिमेंट कभी भी ऑर्डर्ड पेयर में रिपीट ना हो, वो यूनिकली ही आए। ये एक और देखने का परिभाषा, इसको कहने का तरीका है। पर जो परिभाषा मैं आपको देना चाह रहा हूँ, क्या ये बात आपको समझ आ रही है? मैं इस परिभाषा को फिर से समझा देता हूँ कि डोमेन सेट के सारे ही एलिमेंट्स की एक यूनिक इमेज होनी चाहिए कोडोमेन सेट में। दैट्स ऑल, दैट्स इट. और हम जानते हैं ये बात तो कि अगर मैं आपसे पूछता कि सर ये 16 तो रह गया यहाँ पर, तो ये जो बच गए 0 1 4 9 ये क्या है? ये जो आपके 0 4 9 बच गए हैं ना, ये कुछ नहीं है, ये आपके इस function की क्या है, रेंज। मैं आपको कोडोमेन और रेंज को डिफरेंशिएट करना सिखाना चाह रहा हूं। डिफरेंशिएट करने का क्या मतलब है, सुनिएगा ध्यान से, कि अगर ये आपका डोमेन है और ये अगर आपकी कोडोमेन है तो इसमें ये जो एलिमेंट्स हैं आपकी रेंज है। क्यों? क्योंकि सर इन एलिमेंट्स की प्री इमेजेस एग्जिस्ट करती हैं, इन एलिमेंट्स की प्री इमेजेस एग्जिस्ट करती हैं। क्या ये बात आप समझ पाए? आई होप ये बात आपको बहुत अच्छे से अब क्लियर है और कोई भी परेशानी या डाउट नहीं है। विद दैट आगे बढ़ते हैं। यहाँ तक अगर चीज़ें क्लियर हैं तो function की ही परिभाषा को और क्लियरली आपको समझाने की कोशिश की जा रही है। जरा देखो वो क्या लिख रहा है और इस पर हम बात करते हैं।
ये दो टर्म्स हम डिस्कस कर चुके हैं कि सर आपका अगर ए से बी में एक function डिफाइन कर रहे हो जहाँ पे ए आपका डोमेन है और बी को डोमेन है, ए कॉमा बी आपके पेयर्स हैं, तो आप ये जानते हो आप ए अगर पास करोगे उस function में तो आपको बी मिलेगा। तो ये जो ए है आपकी प्री इमेज होगी और बी जो होगी आपकी इमेज होगी। ये बात मैं एक और तरीके से समझाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ। वो जो कहना चाह रहे हैं वो ये कहना चाह रहे हैं जैसे कि अगर आपके पास एक function है, है ना, एक function आपने डिफाइन किया है f of x is equal to y, है ना, और एफ ऑफ एक्स की परिभाषा वो क्या लिख दे रहा है, जैसे वो लिख दे रहा है एक्स स्क्वायर। तो वो ये कहना चाह रहा है आपसे कि अगर x में आप कोई वैल्यू फीड करते हो, जैसे ये जो x है आपके, ये जो x है आपके, ये कहाँ से उठाए आपने, सेट ए में से। तो सेट ए में से आप x उठा रहे हो, जैसे कि सेट ए के पास कुछ नंबर आपने दे दिए माइनस वन, ज़ीरो, वन और टू, है ना। सेट बी में कुछ एलिमेंट्स आपने दे दिए, सेट बी में कुछ एलिमेंट्स दे दिए, कैसे, जैसे कि लेट्स से आपने दे दिया क्या माइनस थ्री, है ना, लेट्स से ज़ीरो, फिर आपने दे दिया वन, फिर आपने टू दे दिया और फिर दे दिया लेट्स से फोर। अब सुनते जाइएगा ध्यान से। अब आप क्या करेंगे, ये जो आपने सारे x उठाए हैं वो कहाँ से उठाए हैं, सेट ए में से, और जो सारे आपने y उठाए हैं वो कहाँ से उठाए हैं, आपने सेट बी में से। इसका क्या मतलब है, देखो हम mapping वाइज बात करेंगे, गौर से सुनते जाइएगा। जैसे ये जो आपके पार्ट है, है ना, ये है आपका सेट ए और ये है आपका सेट बी। सेट ए मतलब क्या, माइनस वन, ज़ीरो, वन और टू। सेट बी मतलब क्या, सेट बी मतलब माइनस थ्री, ज़ीरो, वन, टू और फोर। अब आप सुनते जाइए, सिंपल सिंपल सी बात है। जैसे कि अगर मैं पास करता हूँ माइनस वन, तो x की जगह जैसे ही माइनस वन रखा, मतलब आप टेक्निकली क्या बना रहे हो, आप बना रहे हो y is equal to x square. मतलब आपके जो पेयर हैं वो है x कॉमा वाई। आपका जो function है उसमें जो सेट है आपके पेयर है वो क्या है, x कॉमा वाई, है ना। तो आप क्या रख रहे हो, x रख रहे हो। x मतलब क्या, a में से उठाया माइनस वन, माइनस वन का स्क्वायर किया तो माइनस वन का स्क्वायर कितना हुआ, वन। तो आपका एक पेयर क्या बन गया, one comma one. I hope बातें समझ आ रही हैं। फिर क्या सर, फिर आपने उठाया जीरो, जीरो का स्क्वायर किया जीरो, तो ये पेयर क्या बन गया, जीरो कॉमा जीरो। फिर क्या सर, आपने उठाया वन, वन का स्क्वायर क्या बना वन, तो ये पेयर बन गया। फिर आपने उठाया टू, टू का स्क्वायर क्या बना, I am really sorry, to का स्क्वायर क्या बना फोर, तो ये एक पेयर बन गया। क्या आपको बातें समझ आई? तो इस तरीके से आपके पास पेयर्स बने। अब आपने ये बात इंश्योर की कि अगर ये एक function था, अगर ये एक function था तो आपने डोमेन के, आपने डोमेन के सारे एलिमेंट्स की इमेजेस ढूंढी। तो ये जो है आपके क्या क्या ज़ीरो वन फोर, ये क्या होंगी, ये होंगी इमेजेस। ये जो आपके ज़ीरो वन और फोर जो आपको मिली हैं ये आपकी क्या है, ये आपके इसकी function की you know images हैं। क्या आपको बात समझ आई? और अगर मैं पूछूं आपसे प्री इमेजेस, तो आपके पास ये जो मिले आपको माइनस वन, ज़ीरो, वन और टू, ये रिस्पेक्टिवली आपके ज़ीरो की प्री इमेज कौन है, ज़ीरो, वन की प्री इमेज कौन है, माइनस वन और वन, और आपके फोर की प्री इमेज कौन है, टू। तो इस तरीके से ये आपकी क्या रही, ये है आपकी प्री इमेज। क्या ये दोनों बात आपको समझ आ रही है? अच्छा, इसके साथ एक छोटी सी बात और मैं कह देना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर एक और टर्म इंट्रोड्यूस होती है जिसे आप कहेंगे रेंज। आगे जाकर काम आएगी, पर चूंकि यहीं अगर मौका मिला है तो समझ लेते हैं। ये जो तीन टर्म्स लिखी हैं, कौन कौन सी, ज़ीरो, वन और फोर, इन तीनों का ये जो सेट बन रहा है इसे हम अपने लिए क्या यूज़ करेंगे, इसे हम अपने लिए एक वर्ड रेंज की तरह यूज़ करेंगे। क्या ये बातें अच्छे से क्लियरली समझ आई हैं? function की डेफिनेशन क्लियर हो रही है? आई होप चीज़ें क्लियरली समझ आती चली जा रही हैं। The function f from set A to set B is denoted by f A to B, जहां पर ए जो होगा आपका वो क्या हो जाएगा, वो आपका डोमेन होगा, और बी जो होगा वो क्या होगा भाई आपका को डोमेन होगा। तो function को लिखने का एक तरीका होता है जिसे आप लिखते हैं, जो भी आपका function है जिसे आप डिनोट करते हैं, हम नाम देते हैं। जैसे रिलेशन में R one, R two, R three कह रहे थे, तो function में हम उसको नाम देंगे एफ जी एच, ऐसे अपने अकॉर्डिंग नाम दे देंगे। और जिस सेट से यानी जिस डोमेन से जिस को डोमेन तक डिफाइन करेंगे उसे हम इस तरीके से डिफाइन करेंगे। इससे आप ये कन्वेंशन है, ये एक ट्रेडिशन है ना, ये एक मैथमेटिक्स की लैंग्वेज है कि इसका मतलब है कि यहाँ से शुरू किया और यहाँ तक लेके गए, मतलब ये वैल्यू फीड की तो ये वैल्यू आपको रिटर्न में मिली, कोई परेशानी तो नहीं है। मतलब इस सेट में से मिलेंगी, इस सेट में से आप वैल्यूज उठाएंगे और इस सेट में से वैल्यूज आप अटेन करेंगे। कुछ रिलेशंस वो बता रहा है आपको और वो बताना चाह रहा है कि देखो इनमें से कौन सा रिलेशन function है और कौन सा रिलेशन function नहीं है, है ना, उन्हें चेक करते हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं ये जो फर्स्ट वाला रिलेशन है क्या ये एक function है, आप गौर से देखो इसमें गड़बड़ क्या है। सर पहली बात तो अच्छी बात ये रही कि वन, टू और थ्री, अगर ए आपका डोमेन था, अगर ए सेट आपका डोमेन था तो वन, टू, थ्री तीनों की मुझे इमेजेस मिली, पर क्या मुझे वन, टू और थ्री तीनों की यूनिक इमेज मिली? सर टू की एक यूनिक इमेज है, थ्री की एक यूनिक इमेज है, लेकिन वन की मुझे यूनिक इमेज नहीं मिली, वन की मुझे दो इमेजेस मिली। आई होप आपको प्रॉब्लम समझ आई। इसलिए आपका ये एक function नहीं है, बेशक वो एक रिलेशन है पर function नहीं है। अच्छा ये क्या हुआ सर, यहां पर देखो क्या आपने वन, टू, थ्री, फोर सबको यूनिकली डिफाइन किया? हाँ सर देखो कोई भी एलिमेंट नहीं बचा, पर देखो वन की एक ही इमेज है, टू की एक ही इमेज है, थ्री की एक ही इमेज है, फोर की एक इमेज है। कोई भी स्टूडेंट ये सोच रहा है कि सर वन और टू दोनों की सेम इमेज है तो चलेगा, कोई परेशानी नहीं है। मतलब वन से जाके पूछो क्या आपकी एक इमेज है, वो कहेगा हाँ एक है। टू से पूछो क्या आपकी एक इमेज है, वो कहेगा हाँ एक ही इमेज है। और क्या सबकी इमेजेस मुझे मिल गई? हाँ मिल गई, तो ये function है, इससे ज़्यादा आप मत सोचिए। तो मैं कहूँगा कि ये जो रहा भाई आपका, ये क्या रहा, एक function. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पार्ट क्या, ये क्या ये एक function है? सर देखो वन की एक यूनिक इमेज है, टू की एक यूनिक इमेज है, थ्री की एक यूनिक इमेज है, तो तीनों की यूनिक इमेज मिल तो गई, पर प्रॉब्लम हो गई ना सर, डोमेन में एक एलिमेंट खाली रह गया। डोमेन में कोई भी एलिमेंट खाली नहीं रहना चाहिए। अगर डोमेन में कोई भी एलिमेंट खाली रह जाएगा तो ये प्रॉब्लम है, ये एक समस्या है, और इस वजह से मैं कहूंगा कि ये एक function नहीं है, क्योंकि इसकी इमेज कहाँ है, नहीं मिल रही ना। अगर गलती से भी वो फोर को ऐसे सी से कनेक्ट कर देता तो मैं कह देता कि ये function है, पर चूंकि ऐसा नहीं हुआ, फोर खाली रह गया, फोर की कोई भी इमेज हमें नहीं मिली, और इसलिए मैं कहूंगा कि ये भी आपका एक function नहीं है। What about the fourth part, क्या ये एक function है? सर देखो क्या सारे एलिमेंट्स यूज हो गए, वन टू और थ्री, कोई एलिमेंट खाली तो नहीं रहा ऐसा डोमेन में जिसकी इमेज ना मिली हो? बिल्कुल हो गए सर। क्या सबकी यूनिक इमेजेस हैं, मतलब जो इमेजेस हैं वो यूनिक हैं क्या? सर देखो वन की एक ही इमेज है, टू की भी एक ही है, थ्री की भी है। सर यहाँ पे एक एलिमेंट खाली बच गया तो बचने दो, मुझे को डोमेन से कोई फर्क नहीं पड़ता। कंडीशन है डोमेन के सारे एलिमेंट्स की यूनिक इमेज होनी चाहिए। तो क्या डोमेन के सारे एलिमेंट्स की यूनिक इमेज है? है, बात खत्म। तो ये भी आपका क्या रहेगा, एक function. तो क्या function एज अ कंसेप्ट अब आपको स्पेसिफिकली ब्रेन में डाइजेस्ट हो रहा है कि रिलेशन से functions को कैसे सेग्रीगेट किया जाता है और किस तरीके से functions को समझा जाता है। ये परिभाषा समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि स्टूडेंट्स अक्सर यहीं पर आकर गलती करते हैं और सारी गड़बड़ियाँ कर देते हैं। I hope आपको ये बात याद रहेगी कि function एग्जैक्टली चीज़ें कैसे बिहेव करता है और यही सारी बातें यहाँ पर लिखकर आपको समझाने की कोशिश की गई है। विद that आगे बढ़ते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट बातें हमने ये डिस्कशन किया है, बट फिर भी कि आपको कभी भी कोई function दिया जाए तो उसकी डोमेन, को डोमेन और आप रेंज कैसे डिफाइन करते हैं। सुनिएगा, अगर एक function है जो ए से बी में डिफाइंड है, है ना, सेट ए से बी में डिफाइंड है, तो हम इसको, इस, इस सेट ए को क्या कहेंगे, डोमेन, और सेट बी को क्या कहेंगे, को डोमेन। ये डिस्कशन हम कर चुके हैं। पर आगे क्या, अनलाइक रिलेशन जहां पे डोमेन आपका कोई भी सबसेट हो सकता था, अब ऐसा नहीं होगा। जो आपको सेट दिया जाएगा वो पूरा का पूरा सेट आपका डोमेन होगा। वो पूरा का पूरा सेट डोमेन क्यों होगा? क्योंकि समझो सर, अगर एक रिलेशन होता तो मैं फोर को छोड़ देता, मुझे कोई परेशानी नहीं होती। पर अगर मैं इसे एक function कहूंगा तो मुझे फोर को भी कहीं ना कहीं मैप करना पड़ेगा। और जब मैंने फोर को कहीं ना कहीं मैप किया, किसी ना किसी के साथ एसोसिएट किया, तो बात क्या रही? बात ये रही कि ए के अंदर जितने भी एलिमेंट्स मौजूद थे उन सब की mapping हुई, और ए के अंदर मौजूद सारे एलिमेंट्स की अगर mapping हुई है, मतलब कि ए जो आपका सेट है वो क्या रहेगा, डोमेन। रिलेशन में क्या होता था, ए सेट में से कुछ एलिमेंट्स की mapping हम करते थे और उन एलिमेंट्स को हम डोमेन कहा करते थे। इस बार आपको पूरा ए सेट का ही आपको mapping करनी पड़ेगी, हर एलिमेंट को मैप करना पड़ेगा और यूनिकली मैप करना पड़ेगा, और इसलिए आपका पूरा का पूरा सेट ए क्या होगा, वो आपका डोमेन होगा। क्या ये बात आपको समझ आई है भाई? I hope ये बातें अच्छे से क्लियर हो रही हैं। हम कहाँ पर बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं आपके कोडोमेन, डोमेन और रेंज की। अब यहां पर सुनना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। The set of all possible images of the pre images is called the range of the function. मैं बस यही डिफरेंस आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये बात अगर आपको समझ आ गई ना तो बस बात हमारी सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि अक्सर स्टूडेंट्स रेंज और कोडोमेन में ही कंफ्यूज्ड रहते हैं। देखो, वो आपको डिफाइन करके देगा कोडोमेन, हर function की कोडोमेन वो डिफाइन करके देता है। जैसे कि वो कह रहा है आर से आर। अब आर से आर का मतलब क्या है? आर से आर का मतलब है कि सारे रियल नंबर से सारे रियल नंबर। एक function डिफाइन कर रहा है वो आर से आर, मतलब सारे रियल नंबर्स को उठा के सारे रियल नंबर्स में फिट कर रहा है। function की डेफिनेशन क्या है? मान लो वो function की डेफिनेशन कुछ ऐसी दे दे रहा है कि function की डेफिनेशन है, let's say कुछ भी ले लो, है ना, जैसे कि उसने कह दिया x square plus two. I hope आप मेरी बात समझ पाए। अब सुनना ध्यान से, बहुत ध्यान से, काम की बात है, गौर से सुनते जाइएगा। जैसे कि समझो यहाँ पर सारे रियल नंबर्स आएंगे, है ना, और वो आपका क्या है, डोमेन। सारे रियल नंबर्स मतलब सब कुछ माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक के सारे नंबर्स, है ना। यहाँ पर आपके सारे रियल नंबर्स आएंगे, वो क्या होगा, वो होगा आपका कोडोमेन। सुन रहे हैं आप लोग? मैं कुछ एग्जाम्पल्स के तौर पर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे यहाँ होगा माइनस टू, यहाँ होगा प्लस टू, यहाँ होगा जीरो, यहाँ होगा प्लस वन और यहाँ होगा माइनस वन, ऐसे सारे नंबर्स होंगे। मैंने बस पांच ही नंबर्स लिए, बस कुछ कारण से, सुनिएगा ध्यान से, है ना। मैंने यहाँ पर भी कुछ नंबर ले लिए, जैसे यहाँ पर मैंने ले लिया है सेवन, यहाँ पर मैंने ले लिया है सिक्स, यहाँ पर मैंने ले लिया है टू, यहाँ पर मैंने ले लिया है थ्री और यहाँ पर ले लिया है फाइव। और भी सारे रियल नंबर्स होंगे, यहाँ भी बचे हुए सारे रियल नंबर्स होंगे, यहाँ भी सारे रियल नंबर्स होंगे, पर मैं कुछ लिख रहा हूँ ताकि मैं आपको बात समझा पाऊँ। गौर से सुनना। जब आपने ये function यहाँ पर अप्लाई किया तो आपने क्या बोला, function की परिभाषा है एक्स स्क्वायर प्लस टू। तो आपने डोमेन में से एक एलिमेंट उठाया, उसका स्क्वायर किया और उसमें टू ऐड किया। माइनस टू का square four, four plus two six, तो माइनस टू किससे मैप होगा, सिक्स से। किस परिभाषा के according, x square plus two की परिभाषा के अकॉर्डिंग। आई होप ये बात समझ आ रही है। फिर क्या, टू को उठाया, टू का square four, four plus two six, तो टू की भी mapping किससे हुई, सिक्स से। जीरो को उठाया, जीरो का square zero, zero plus two two, तो जीरो की mapping हो जाती है टू से। वन को उठाए तो वन का square one, one plus two three, तो वन की mapping हो जाती है थ्री से, और माइनस वन की mapping भी किससे होती है, थ्री से। इन सारी बातों का मतलब क्या, सुनिएगा, अब काम की बात है। मुझे एक बात बताओ, जितने भी रियल नंबर्स हैं, क्या जितने भी रियल नंबर्स हैं उनके स्क्वायर में टू अगर मैं ऐड करूंगा तो कोई ना कोई रियल नंबर मिलेगा? जी हाँ सर, सिर्फ रियल ही नहीं, वो एक टू या टू से बड़ा ही नंबर होगा। क्योंकि आप समझो ना, एक्स स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर एक नॉन नेगेटिव नंबर होगा, यानी जीरो या जीरो से बड़ा। और इस नॉन नेगेटिव नंबर में अगर मैं टू ऐड कर देता हूँ, अगर इस नॉन नेगेटिव नंबर में अगर मैं टू ऐड कर देता हूँ तो वो नंबर हमेशा टू या टू से बड़ा होगा। बिल्कुल सही बात है सर। तो कोडोमेन में ऑल्दो आपके सारे माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक के सारे रियल नंबर्स होंगे, पर मेरा आपसे ये कहना है, मुझे सारे नंबर्स का टेंशन ही नहीं है, मुझे सारे नंबर्स की चिंता ही नहीं है। मतलब सेवन के लिए भी कोई ना कोई आपको मिल जाएगा, चिंता मत करो। फाइव के लिए भी कोई ना कोई मिल जाएगा आपको, कोई ना कोई नंबर होगा। लेकिन जैसे यहाँ पर लिखा होगा जीरो, यहाँ पर लिखा होगा माइनस टू, यहाँ पर लिखा होगा वन, है ना, यहाँ पर लिखा होगा माइनस फाइव, इनके लिए कोई प्री इमेज नहीं मिलेगी। जैसे कि टू की प्री इमेज क्या है, जीरो, क्योंकि जीरो की इमेज टू है। पर आप जीरो की प्री इमेज ढूंढोगे तो नहीं मिलेगी। ऐसा कोई भी नंबर आप नहीं ढूंढ सकते जिसके स्क्वायर में अगर मैं टू ऐड करूं तो जीरो मिल जाए, क्योंकि सवाल ही नहीं उठता है। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? मैं आपसे कहना चाह रहा हूं कि एक्स स्क्वायर प्लस टू में अगर मैं पूछूं एक्स स्क्वायर कहाँ से कहाँ तक होता है, तो आप कहोगे सर एक्स स्क्वायर आपका हमेशा कहाँ से कहाँ तक होता है, जीरो से बड़ा होता है। अगर ये जीरो से बड़ा होता है तो कहाँ तक जाता है, ये इन्फिनिटी तक जाता है। अगर मैं उसमें टू ऐड कर दूं तो ये क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस टू, तो ये आपका हमेशा टू से बड़ा होगा और इन्फिनिटी तक जाएगा। तो टू से छोटी वैल्यूज की प्री इमेज मिलना है तय है, मिलेंगी नहीं। आप मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? मतलब मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ बहुत सारे एलिमेंट्स इसमें खाली छूट जाएंगे।
तो डोमेन के तो सारे एलिमेंट्स की मिलेगी। हाँ सर, जीरो ले लो, कोई नेगेटिव नंबर ले लो, कोई पॉजिटिव नंबर ले लो, सबका स्क्वायर करके उनमें टू ऐड कर सकते हैं, उससे कोई ना कोई टू या टू से बड़ी वैल्यू मिलेगी। तो डोमेन के तो सारे एलिमेंट्स यूज हुए, मतलब function की पहली परिभाषा चेक्ड। दूसरी बात, क्या डोमेन में जो भी एलिमेंट हमने चुना उसकी मुझे एक यूनिक वैल्यू मिली? हाँ मिली सर, माइनस टू के लिए सिक्स मिला, टू के लिए भी सिक्स मिला, ठीक है चलेगा। पर क्या माइनस टू के लिए सिक्स के अलावा कुछ और तो नहीं मिला? हाँ नहीं मिला। तो हर एलिमेंट की एक यूनिक इमेज मिली। तीसरी बात, यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स खाली रह गए क्या? हाँ रह गए सर। तो जो रह गए उन्हें जाने दो, पर जो बच गए, जो आपके बच गए, जो आपके एलिमेंट्स बच गए, जैसे एग्जाम्पल के लिए और भी रहे होंगे, पर जो एलिमेंट्स बच गए जिनकी आपको प्री इमेजेस मिलेंगी, जिनकी आपको प्री इमेजेस मिलेंगी, देखो ना सेवन सिक्स टू थ्री फाइव और ऐसे और भी कई सारे एलिमेंट्स होंगे, रादर टू से बड़े सारे एलिमेंट्स, उन सब की प्री इमेज आपको मिलेंगी, वो सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी से एसोसिएटेड होंगे, हालांकि ये नहीं होंगे। तो ये जो एसोसिएटेड हैं, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि ये सारे आपका जो सेट है जिनकी प्री इमेज एग्जिस्ट करती है, वो सेट आपका रेंज है। फिर से सुनो, एक और तरीके से मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। अगर मैं आपसे पूछूं एक्स स्क्वायर प्लस टू कहाँ से कहाँ तक होगा, तो x square plus two x की सारी रियल वैल्यूज़ के लिए, for all the values of x which are real, x square plus two आपका टू से इन्फिनिटी तक होगा। तो टू से इन्फिनिटी तक के जो सारे नंबर्स हैं ना, उनकी प्री इमेज आपको मिलेगी। यानी कि इसका डोमेन सारे रियल नंबर्स हैं, इसका को domain, I am really sorry, domain तो ऑफकोर्स आपके सारे रियल नंबर्स हैं, इसका को डोमेन भी सारे रियल नंबर्स हैं, पर अगर मैं रेंज की बात करूँ तो रेंज इसका टू से इन्फिनिटी है। समझ पा रहे हो क्या? क्या ये बात आपको डाइजेस्ट हो रही है और अच्छे से हो रही है क्या? तो पहली बात तो रेंज आपका कोडोमेन का ही सबसेट होता है। हो सकता है कभी-कभी रेंज कोडोमेन के इक्वल हो, पर रेंज कोडोमेन के बियॉन्ड नहीं जाएगी, उससे छोटी ही होगी। भाषा, लैंग्वेज, डेफिनेशंस, कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन तो नहीं है। मैं बस आपको तीन बातें समझाना चाह रहा हूँ, डोमेन, कोडोमेन और रेंज। अगर ये ब्रेन में डाइजेस्ट हुआ तो हम आगे बढ़ेंगे। यही बातें यहाँ पर लिखने की कोशिश की जा रही है और वही लिख रहा है वो, range is either equal to codomain और सबसेट ऑफ कोडोमेन। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़कर कुछ क्वेश्चंस के थ्रू और अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करते हैं इन कंसेप्ट्स की। जैसे वो बोल रहा है ए एक सेट है of different triangles in a plane और बी एक सेट है of all positive real numbers. अब सुनना है ना, मैं आपको एक हल्का सा आइडिया देने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि ये एक सेट है ए, है ना, ये आपके सारे ट्रायंगल्स हैं। बस मैं अब कुछ बना रहा हूँ, यहाँ पे मैंने बनाए सारे हैं ऐसा आपको मानना होगा, पर मैं कुछ ट्रायंगल्स बना रहा हूँ। जैसे कि मैं ये वाला ट्रायंगल बना ले रहा हूँ, एक मैं ये वाला ट्रायंगल बना ले रहा हूँ, एक मैं ये वाला ट्रायंगल बना ले रहा हूँ, एक मैं ये वाला ट्रायंगल बना ले रहा हूँ। ऐसे कुछ भी मैं रैंडम से ट्रायंगल्स बना ले रहा हूँ, है ना। बहुत सारे हैं, रादर इनफाइनाइटली जितने भी ट्रायंगल्स बन सकते हैं उनका सेट है सेट ए, है ना। और सेट बी क्या है सर? सेट बी जो है आपका वो है इन सारे देखिएगा सेट बी हैं आपके सारे पॉजिटिव रियल नंबर्स। तो यहाँ पे आपके क्या है सर, यहाँ पर आपके सारे पॉजिटिव रियल नंबर्स, मतलब क्या होंगे इसमें आपके सारे positive real numbers. Positive real number आप समझते हो ना, जीरो नहीं, जीरो से बड़े, जैसे कि क्या 0.1 हो सकता है, है ना, 2 हो सकता है, 3 हो सकता है, अंडर रूट फाइव हो सकता है, 7 हो सकता है, 100 हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। बस मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपसे चीज़ें लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। दुनिया के सारे पॉजिटिव रियल नंबर्स यहाँ के। आई होप आपको बात समझ आ रही है, कोई परेशानी तो नहीं है। अब वो क्या पूछ रहे हैं ज़रा उस पर बात करते हैं। सुनना, इस function को, और रादर अभी उसने function इसे नहीं कहा है, वो कह रहा है एक रिलेशन डिफाइन किया जा रहा है, एक रिलेशन आर डिफाइन किया जा रहा है सेट ए से सेट बी में। तो सेट ए से सेट बी पर, सेट ए से सेट बी पर एक रिलेशन आर डिफाइन किया जा रहा है। अब आर की परिभाषा क्या है वो पढ़ते हैं। That every element of set A is associated with some number of set B which is measure of the area of that triangle. क्या ये रिलेशन एक function है? सुनिएगा ध्यान से, मैं सारी बातों के आपके जवाब दूंगा, पर आप मुझे एक छोटी सी बात का जवाब दो। जितने भी ट्रायंगल्स होते हैं दुनिया के, सबका कोई ना कोई एरिया होता है, बिल्कुल होता है। तो दुनिया के हर ट्रायंगल का कोई ना कोई एरिया होगा। जैसे इस ट्रायंगल का मान लो ये एरिया होगा, इस ट्रायंगल का मान लो ये एरिया होगा, इस ट्रायंगल का भी मान लो ये एरिया होगा, इस ट्रायंगल का मान लो ये एरिया होगा, इसका ये होगा, और भी जो भी दुनिया के अलग अलग ट्रायंगल्स मिलते जाएंगे सबका कोई ना कोई एरिया हमें मिलता चला जाएगा। ऐसा होगा क्या कि सर इस ट्रायंगल का ये एरिया भी होगा और ये भी एरिया होगा? आप ये बात जानते हो ना कि हर ट्रायंगल का एरिया यूनिक होता है। अरे आपने कभी ऐसा देखा है कि मैंने ट्रायंगल का एरिया निकाला, कभी कुछ और आ रहा है, कभी कुछ और आ रहा है, ऐसी दो तीन वैल्यूज अलग अलग नहीं आती ना। हर ट्रायंगल का शेप वो फिक्स्ड होता है, तो वो एरिया यूनिक होता है। अगर उसका एरिया यूनिक होता है तो पहली बात तो दुनिया के जितने भी ट्रायंगल्स होते हैं उनका एरिया होता है, क्योंकि अगर वो ट्रायंगल है तो वो कोई ना कोई शेप, कोई ना कोई स्पेस ऑक्यूपाई करेगा, तो उसका पहली बात तो एरिया होगा, पहली बात तो एरिया होगा, मतलब एक रियल नंबर होगा, है ना। दूसरी बात, एरिया एक पॉजिटिव क्वांटिटी है तो वो एक पॉजिटिव रियल नंबर ही होगा। और दूसरी बात, वो एरिया होने के साथ साथ वो एक यूनिक नंबर होगा, मतलब एक यूनिक एरिया होगा। तो तय बात है ना सर, ऐसा तो नहीं होता ना किसी ट्रायंगल का एरिया टू भी हो और थ्री भी हो, ऐसा तो होता ही नहीं है। उसका एरिया है तो टू होता है या थ्री होता है, मतलब कुछ भी होता है। आई होप आप बात समझ पाए। तो मैं आपको अगर इस एक्सप्रेशन को ध्यान से देखने को कहूँ तो क्या आप दो बातें चेक कर पा रहे हो कि सर दुनिया के सारे ट्रायंगल्स, मतलब इस सेट ए के, इस सेट ए के मैंने सारे एलिमेंट्स यूज कर लिए, इस सेट में कोई भी एलिमेंट्स ऐसा बचेगा क्या जिसका मुझे एरिया नहीं मिलेगा? सर ये दुनिया के सारे पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं, आप मुझे कोई भी ट्रायंगल बताओ उसका कोई ना कोई एरिया होगा तो वो हमें मिल जाएगा। तो पहली बात तो डोमेन में मौजूद मैं हर ट्रायंगल की mapping कर पाऊंगा, यहाँ पे कोई भी ट्रायंगल खाली नहीं बचेगा। दूसरी बात, वो mapping कैसी होगी? सर वो mapping यूनिक होगी, मतलब उसमें ऐसा नहीं होगा कि किसी ट्रायंगल के दो एरिया हो, सवाल ही नहीं उठता, क्योंकि ट्रायंगल आपका कांस्टेंट है, फिक्स्ड है, स्पेसिफिक एक शेप लिए हुए है, तो उसका एरिया होगा। हाँ ये हो सकता है कि दो ट्रायंगल का सेम एरिया हो, चलेगा, कोई समस्या नहीं है, पर किसी एक ट्रायंगल के तो दो अलग अलग एरिया नहीं है ना। जी हाँ नहीं है। तो बस सर बात खत्म। डोमेन में से जब आप एलिमेंट उठेंगे तो सारे एलिमेंट्स चुने जा सकते हैं और उन सारे ही एलिमेंट्स को आप को डोमेन में मौजूद किसी ना किसी नंबर से आप उसे रिलेट कर सकते हैं। क्या बात आप समझ पाए? यानी हर एलिमेंट डोमेन में जो मौजूद है उसकी एक यूनिक इमेज एग्जिस्ट करेगी को डोमेन में, और इसलिए मैं कहूँगा कि ये आपका एक रिलेशन के बजाय to be more specific function होगा। तो हम क्या कहेंगे कि हाँ सर ये एक function है। अच्छा बस ऐसे ही एक सवाल उठ रहा है, क्या आप जवाब देंगे? ये function कैसा होगा? ये function में जो रेंज होगी क्या वो कोडोमेन के इक्वल होगी? ज़रा इस बात का जवाब सोच समझ के दीजिएगा। मैंने क्वेश्चन खत्म कर दिया है, आप थोड़ा सोच लीजिए और मुझे बताइए इस function की अगर मैं आपसे रेंज पूछूं, कैसी रेंज? कि दुनिया के सारे ट्रायंगल्स और ये दुनिया के सारे पॉजिटिव रियल नंबर्स, तो क्या इसकी जो कोडोमेन है और इसकी जो रेंज है उसमें क्या रिलेशन है? मैं कहूँगा सर इसकी रेंज भी, इसकी रेंज भी सारे रियल नंबर्स होंगे। मतलब अगर आप मुझसे इससे पूछें कि इसकी रेंज क्या होगी तो मैं कहूँगा सारे पॉजिटिव रियल नंबर। सर ऐसा आप कैसे कह सकते हो? आप कैसे कह सकते हो कि रेंज कोडोमेन की इक्वल नहीं होगी? पहले आप बताओ, सवाल ही नहीं उठता। आप सोच के देखो ना, जैसे आपने कहा कि सर अंडर रूट सेवनटीन कौन से ट्रायंगल का एरिया होगा, आप बना लो, बना लोगे, नंबर्स तिकड़म भिड़ाना ही तो है, थोड़ा एडजस्टमेंट ही तो करना है। तो आप नहीं ढूंढ सकते कि ऐसा एक ट्रायंगल जिसका एरिया अंडर रूट सेवनटीन हो। You give me a positive real number, वो किसी ना किसी ट्रायंगल का एरिया होगा ही, ये तय बात है। आई होप आप बात समझ पा रहे हो। तो दुनिया के जितने भी पॉजिटिव रियल नंबर्स हैं वो किसी ना किसी ट्रायंगल का एरिया होते हैं। उल्टा कोई भी आप पॉजिटिव रियल नंबर ले लीजिए, वो कहीं ना कहीं बहुत सारे ट्रायंगल्स का एरिया होगा ही होगा। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं क्या? तो बेशक इस function की रेंज को डोमेन के इक्वल होगी, यानी सारे पॉजिटिव रियल नंबर्स। बात समझ पाए क्या? आई होप ये क्वेश्चन के थ्रू function की एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड हो रही है और आप चीज़ें अब समझ पा रहे हैं और देख पा रहे हैं कि चीज़ें कैसे सोचनी है और चीज़ें कैसे करनी है। जैसे ज़रा मैं इस वाले पार्ट की बात करता हूँ, इस क्वेश्चन को पढ़ो और इसमें देखो कि चीज़ें कैसे हो रही हैं। देखो एक रिलेशन है आर जो कि एन टू एन, अब एन टू एन का क्या मतलब? सारे नेचुरल नंबर से सारे नेचुरल नंबर, मतलब आपके पास जो डोमेन है वो भी सारे नेचुरल नंबर्स हैं और जो आपका को डोमेन है वो भी सारे नेचुरल नंबर्स हैं, है ना। तो ये सारे नेचुरल नंबर्स, ये भी सारे नेचुरल नंबर्स, ये आपका डोमेन रहा, है ना, और ये क्या है भाई, ये आपका को डोमेन है। पहले तो ये बात समझ आई क्या? परिभाषा क्या है सर, उस पर बात करो आप तो सुनना।
रिलेशन इस तरीके से है कि वो कुछ A B comma A plus B है, वो इस तरीके से है कि वो A B comma A plus B है और आपके ए और बी दोनों नेचुरल नंबर्स हैं। अब ये जो रिलेशन आपका है, क्या ये एक function है और क्या ये एक रिलेशन है, ये क्या है, आप थोड़ा स्पेसिफिकली बताएं। मैं पहले तो आपसे थोड़ा इसको लेकर क्लैरिटी चाह रहा हूँ कि ये ए बी और ए प्लस बी क्या है। ए बी का मतलब होगा कि आपके पास इस रिलेशन में जो डोमेन में सारे एलिमेंट्स आएंगे वो क्या होंगे, ए बी। वो किस फॉर्म में होंगे, ए बी, है ना। वो किस फॉर्म में होंगे, ए बी फॉर्म में, है ना। और जो आपके को डोमेन में सारे एलिमेंट्स आएंगे वो किस फॉर्म में होंगे, वो आपके ए प्लस बी फॉर्म में होंगे। आप समझ पा रहे हैं जो मैं कहना चाह रहा हूँ? मैं अब आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, प्लीज़ ध्यान से सुनना। मैं यहाँ पर कुछ एलिमेंट्स चुनता हूँ, कुछ लिखता हूँ, है ना, और देखता हूँ। मैं ए बी को ही चुनना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने ए और बी दो नंबर्स चुनना शुरू किए, नेचुरल नंबर्स हैं तो आपके वन से शुरू होंगे। जैसे कि मैंने ले लिया थ्री, जैसे कि मैंने ले लिया सिक्स, है ना, जैसे कि मैंने ले लिया लेट्स से ट्वेंटी फाइव के बजाय लेट्स से मैंने लिया थर्टी, है ना। अब प्रॉब्लम मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, जैसे थ्री मैंने कैसे बनाया होगा मैं आपको डिस्कस करना चाह रहा हूँ। थ्री को बनाने का मेरे पास, मेरे दिमाग में मन ही मन में मैंने सोचा, देखो ये थ्री के पीछे मैंने क्या कहानी सोची होगी वो मैं सोच रहा हूँ। मैंने थ्री सर बनाया है लेट्स से वन कॉमा थ्री से, पर आप कहोगे सर, आप कहोगे ठीक है आपने थ्री को बनाया वन कॉमा थ्री से। जैसे सिक्स को लेके मैं क्या कहूँगा कि मैं कहूँगा सर मैंने सिक्स को बनाया वन कॉमा सिक्स से, पर आप कहोगे कि सर आप सिक्स को टू इंटू थ्री से भी तो बना सकते थे, ठीक है। जैसे थर्टी को लेके कोई कहेगा कि उसने उसे टेन इंटू थ्री से सोचा, कोई कहेगा कि उसने उसे फाइव इंटू सिक्स से सोचा, और और भी तरीके हो सकते हैं बेशक, है ना। जैसे कोई कहेगा कि उसने उसे फिफ्टीन इंटू टू के तौर पर सोचा। अब आप मेरी बात समझ पा रहे हो क्या? अब ये मैटर करता है कि आपने ए और बी को कैसे सोचा। जैसे किसी के लिए ये ए बी था थ्री के लिए, सिक्स के लिए किसी के लिए ये ए बी था, किसी के लिए ये ये ए बी था, थर्टी के लिए किसी के लिए मैंने फिफ्टीन इंटू टू क्यों लिख दिया, I am really sorry, ये फिफ्टीन प्लस टू नहीं है, फिफ्टीन इंटू टू है ना। तो किसी के लिए थर्टी को बनाने का ए और बी फिफ्टीन और टू थे, किसी के लिए थर्टी के ए और बी टेन और थ्री थे, और किसी के लिए थर्टी के ए और बी फाइव और सिक्स थे। बस कुछ एग्जाम्पल लिए हैं, सारे नहीं लिखे हैं ना, सारे लिखेंगे तो कुछ तो भी हो जाएगा। अब सोचो ये ए और बी हैं तो थ्री प्लस वन कितना होता है, फोर, तो थ्री की mapping किससे हो जाएगी, फोर से। आपको कहानी समझ आ रही है। जैसे कि ये ए और बी हैं वन और सिक्स, तो वन प्लस सिक्स कितना होता है, सेवन, तो सिक्स की mapping किससे हो जाएगी, सेवन से। लेकिन यहीं पर आपको गड़बड़ दिख जाएगी। सिक्स को बनाने का एक और तरीका था टू और थ्री, तो ए प्लस बी कितना हुआ, टू प्लस थ्री फाइव, तो सिक्स के लिए एक और mapping किसके साथ हो गई, फाइव के साथ। जैसे थर्टी के लिए सिर्फ ये तीन के अलावा और भी कोई हो सकता था, थर्टीन टू वन, बस मैं तीन का एग्जाम्पल ले रहा हूँ। तो क्या क्या बन जाता, fifteen plus two seventeen, ten plus three थर्टीन, और फाइव प्लस सिक्स कितना, इलेवन। आई होप आप मेरी बात समझ पा रहे हो कि गड़बड़ क्या हो रही है। आप खुद देख कर कह दोगे कि सर आप क्यों हमें बेवकूफ़ बना रहे हो, ये रिलेशन नहीं है, सॉरी ये function नहीं है, एक रिलेशन है। ऐसा क्यों कह रहे हैं स्टूडेंट्स? क्या आप देख पा रहे हो कि हाँ सर, पहली बात तो डोमेन में मौजूद मैं हर एलिमेंट्स को यूनिकली मैप कर पाऊंगा, सॉरी यूनिकली नहीं, मैं मैप कर पाऊंगा। आई रिपीट माय स्टेटमेंट, ये वर्ड्स को ठीक करता हूँ, ये सेंटेंस भूल जाओ जो भी बोला। डोमेन में मौजूद हर एलिमेंट, हर हर एलिमेंट की मैं mapping कर पाऊंगा, हर एलिमेंट की मैं इमेज ढूंढ पाऊंगा, लेकिन क्या वो इमेज यूनिक होगी? परिभाषा ये थी कि यहाँ दो नेचुरल नंबर्स का प्रोडक्ट होगा और यहाँ वो जो प्रोडक्ट होगा वो जिन दो नेचुरल नंबर्स के प्रोडक्ट से बना है यहाँ उनका सम होगा। जैसे कि मैंने एक नेचुरल नंबर का पेयर सुना टू और थ्री, तो टू इंटू थ्री सिक्स होता है, तो टू प्लस थ्री कितना होता है फाइव। लेकिन सिक्स को बनाने का एक और तरीका था क्या, वन इंटू सिक्स, और वन प्लस सिक्स कितना होता है सेवन। तो जब मैंने सिक्स की mapping की तो टू और थ्री के पर्सपेक्टिव से फाइव पर गया, लेकिन वन और सिक्स के पर्सपेक्टिव से सेवन पर गया। और सिक्स डोमेन में मौजूद एक एलिमेंट है जिसकी दो प्री दो इमेजेस हैं सेवन और फाइव, तो क्या सिक्स की एक यूनिक इमेज है? नहीं है सर, दो हैं और इसे बहुत सारी बनेंगी। मुझे तो एक ही चाहिए था जो काफ़ी है कहने के लिए कि ये function की डेफिनेशन को वायलेट कर गया, तो आगे चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है। खैर मैंने तो आपको ये बनाकर दिखाया। मेरा कहना है कि जैसे ही आप इस बात को पढ़ें आप खुद इसे देखकर खुद से कह सकते हैं कि हाँ सर ये तो आपका एक function नहीं है। क्या ये क्वेश्चन बहुत क्लैरिटी से समझ आया? मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगले क्वेश्चन में वो क्या लिख रहा है जरा पढ़िए इसे। अगले क्वेश्चन में आपके लिए सीधी सीधी सी बातें लिख रहा है। सेट ए जो है उसकी एम डिस्टिंक्ट इमेजेस हैं और सेट बी की एन डिस्टिंक्ट इमेजेस हैं। ठीक है सर, अच्छी बात है। तो क्या बोल रहा है वो? तो आपसे ये पूछ रहा है कितने डिफरेंट मैपिंग्स हो सकती है सेट ए से सेट बी में, ये वो पूछ रहा है, है ना। कोई परेशानी तो नहीं है। अच्छा, मैपिंग्स का मतलब क्या है सर? मैपिंग्स का मतलब है कितने फंक्शंस बन सकते हैं, है ना। तो mapping को ही कहने का एक और तरीका क्या होता है, function. रिलेशन की बात नहीं कर रहा है ना, रिलेशन की बात नहीं कर रहा है। रिलेशन को लेकर तो हमने क्लैरिटी ली है, आई होप आप भूले नहीं हो। अगर मैं रिलेशन को लेकर एक बात आपको याद दिलाऊं कि सर जैसे मान लो एक है सेट ए जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं ए, एक सेट है बी जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं बी, है ना। तो ए और बी का जो कार्टेशियन प्रोडक्ट होता है उसमें जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होते हैं वो होते हैं number of elements into A and into number of elements in B. अब अगर मुझसे कोई पूछे कि ए से बी में कितने सारे रिलेशंस बना सकते हो आप, कोई अगर मुझसे पूछे कि ए से बी में टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस कितने होते हैं, है ना, टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस कितने होते हैं, तो मैं कहूँगा सर जो टोटल नंबर ऑफ रिलेशंस होंगे वो होंगे ए और बी के कार्टेशियन प्रोडक्ट के टोटल सबसेट्स, क्योंकि रिलेशन क्या होता है, ए और बी के कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट। तो इसके टोटल सबसेट्स कितने बन सकते हैं, वो बन सकते हैं number of elements in the Cartesian product of A and B, जो कि कितना है number of elements in A and B, जो कि क्या हो जाएगा number of elements in A into number of elements in B. लेकिन ये नहीं पूछ रहा है वो वो आपसे ये पूछ ही नहीं रहा है। वो पूछ रहा है ए के पास कुछ एम डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं, एम अलग अलग एलिमेंट्स हैं, बी के पास कुछ एन डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं, तो आप ये बताओ कि ए से बी में कितने तरीकों से mapping की जा सकती है। मैं एक एग्जाम्पल लेकर आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, फिर हम वापस इस क्वेश्चन पर आएंगे और चीज़ें देखेंगे। गौर से सुनना, गौर से सुनना, काम की बात है। जैसे कि मैं अगर आपसे कहूँ, क्या देखो ये आपका एक सेट है, है ना, ये है मान लो एक सेट ए जिसके पास लेट्स से हमने मान लिया कितने एलिमेंट्स हैं, जिसके पास हमने मान लिया कि कुछ भी है ना, जैसे कि कुछ भी मान लो, मतलब मुझे नहीं पता, पर कुछ एलिमेंट्स हैं, जैसे कि क्या है, टू है, थ्री है और फोर है, ये तीन एलिमेंट्स हैं। बस ऐसे ही समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ, है ना। ऐसा ही आपने बी सेट उठाया, ऐसा ही आपने क्या उठाया, बी सेट उठाया, और बी सेट क्या रहेगा, डोमेन, को डोमेन सेट, ए आपका डोमेन है तो, और बी में क्या रहे, कुछ एलिमेंट्स हैं, जैसे कि मैंने ले लिया फाइव और सिक्स, है ना। अब अगर मैं थोड़ा सा परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन यूज़ करूँ, थोड़ी सी लिबर्टी ले रहा हूँ, ये चैप्टर हम कहाँ पढ़ेंगे, ये चैप्टर जब हम एल्जेब्रा पढ़ेंगे तब पढ़ेंगे, बट इसकी एक हल्की सी बारीकी मैं भी डिस्कस करना चाह रहा हूँ। इसका तरीका हम ये डिफाइन करेंगे। हम क्या करेंगे, जैसे कि मुझे यहाँ पर मैप करना है, तो मैप करने का तरीका क्या होता है, जैसे कि मैं पूछूंगा टू के पास जाकर कि टू को मैप करने के कितने तरीके, तो टू कहेगा आप मुझे दो तरीकों से मैप कर सकते हो। दो कौन कौन से तरीके, टू कहेगा या तो आप मुझे फाइव के साथ मैप कर दें या फिर आप मुझे सिक्स के साथ मैप कर दें। तो two has how many choices, two would come up with a response that I have two choices, you can map me in two ways with either five और सिक्स। नाउ दो के बाद मैं थ्री के पास गया, मैंने थ्री से पूछा कि आपको मैप करने के कितने तरीके हैं, तो थ्री कहेगा मेरे पास भी दो ही तरीके हैं। आई होप कोई भी स्टूडेंट ये नहीं सोच रहा है कि थ्री बोलेगा मेरे पास एक तरीका है। देखो मान लो आपको समझाने के लिए मैं कहता हूं कि टू ने सिक्स के साथ mapping करी, तो थ्री किसके साथ मैप कर सकते हैं? अब आप ये तो नहीं कहोगे ना कि थ्री के पास एक ही चॉइस है कि वो फाइव से मैप हो, नहीं, थ्री के पास ये चॉइस तो है ही कि वो फाइव से मैप हो, पर थ्री के पास एक ये भी तो चॉइस है कि वो सिक्स से ही मैप हो जाता। बिल्कुल, तो अगर मैं थ्री के पास गया और उनसे पूछा कि आपके पास कितनी चॉइसेस है, तो three will again, three would again come up with the response saying that I again have two choices. क्या ये बात आपको समझ आ रही है? मैं एक, एक आइडिया आपको देना चाह रहा हूँ। In the same manner if I approach four, है ना, जैसे मान लो थ्री किसके पास गया, सिक्स के पास, आपको समझाने के लिए मैं कह रहा हूँ। Now I approach four and ask how many choices do you have, तो फोर क्या कहेगा, आई होप आप ये नहीं सोच रहे हो, फोर बोलेगा मेरे पास एक ही चॉइस है, मैं फाइव के पास ही जा सकता हूँ। आप खुद देख पा रहे हो ना, फोर कहेगा मेरे पास भी दो चॉइसेस हैं, कौन सी, या तो मैं फाइव के पास चले जाऊं या सिक्स के पास चले जाऊं, दो चॉइस हुई, या तो फाइव के पास या सिक्स के पास। So four also has two choices, है ना, four also has two choices. So total कितने तरीकों से मैं मैप कर सकता हूँ, मैं इसे टोटल आठ तरीकों से मैप कर सकता हूँ, मतलब मैं आठ तरीके से mapping कर सकता हूँ। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? मतलब आठ तरीके से mapping या आठ फंक्शंस पॉसिबल हैं ए से बी में, जब ए के पास कुछ तीन और बी के पास कुछ दो एलिमेंट्स मौजूद हों।
बात समझ आ रही है क्या? अगर ये बात समझ आ रही है तो अब मैं आ रहा हूँ इस वाले पार्ट पे। ऑल्दो ये बात सुनकर या ये पैटर्न देखकर ही आप इसका आंसर दे सकते हैं। सर ये आपने two into two into two कैसे लिखा, मतलब टू टू कैसे निकाले, इसकी कहानी अगर अभी नहीं समझ आई है तो घबराना मत। ये कब समझ आ जाएगी? परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन। वहाँ पर हम यही करेंगे, वहाँ पर प्रॉब्लम्स आएंगी, फिर हम उनको अलग अलग सिनेरियोज में पुट करेंगे। जैसे यहाँ पर एक मेरे पास प्रॉब्लम थी, मैंने दिमाग लगाया कि परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन की एक कैलकुलेट करने का तरीका मेरे पास है। परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन पता है चैप्टर क्या करता है? ये चैप्टर आपको गिनने के तरीके बताता है। It tells you the ways of counting. वो ये नहीं बता, मतलब total number of ways in which something can be done. वो ये नहीं बताता है कि कौन कौन से तरीके हैं, है ना। वो ये बताता है कि कितने तरीकों से किसी काम को किया जा सकता है। तो अगर ये पता करना है तो हम किसकी हेल्प लेंगे? पीएनसी की। वो हम सीखेंगे कि कैसे होता है, अभी कैसे किया ये भी हम सीखेंगे, पर थोड़ा सा पेशेंस रखना, एल्जेब्रा चैप्टर में पीएनसी आने देना। पर अगर अभी मैं फिलहाल एक सिंपल सा कंसेप्ट आपको समझाना चाहूँ जो इस क्वेश्चन में दे रहा है, वो वो क्या कह रहा है, आपके पास एक सेट ए है, उस सेट में आपके पास कुछ एलिमेंट्स हैं और सिमिलरली आपके पास एक सेट बी है, है ना। अगर मैं पूछूं तो सेट ए में कितने एलिमेंट्स हैं? सर सेट ए में एम एलिमेंट्स हैं, तो इसके पास एलिमेंट्स हैं, जैसे मैं इसे लिख लेता हूँ ए वन, है ना, ए टू, ऐसे करते करते इसके पास टोटल ए एम, ऐसे टोटल एम एलिमेंट्स हैं, है ना। ऐसे ही सेट बी के पास गया है तो सेट बी के पास भी कुछ एलिमेंट्स हैं, सेट बी के पास एन डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं, तो वो लेट्स से बी वन है, बी टू है, और ऐसे करते करते कितने बी एन तक एन एलिमेंट्स हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इस ए से बी तक कितने तरीकों से mapping या फंक्शंस बनाए जा सकते हैं, तो फिर वही सिंपल मॉडस ऑपरेंडी, वही स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर हम यूज करेंगे। क्या मैं इस एलिमेंट के पास जाऊंगा और इससे पूछूंगा कि आपके पास कितनी चॉइसेस हैं, तो ए वन कहेगा सर या तो मुझे बी वन से मैप कर दो, या फिर मुझे बी टू से कर दो, या बी थ्री से, या बी फोर से, या बी एन से। मैंने ऐसा नहीं कहा कि ए वन सबसे हो जाएगा, या लगाया है और लगाया, तो ए वन बोलेगा या तो इससे, या फिर इससे, या फिर इससे, या फिर इससे। सो ए वन से जब हमने जाके पूछा कि आपके पास कितनी चॉइसेस हैं, तो ए वन बोलेगा मेरे पास टोटल एक, या फिर ये, या फिर ये, या फिर ये, ऐसी एक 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 करके टोटल एन चॉइसेस हैं। This will come up with the response he has total n choices. वो एन चॉइसेस में से किसी एक को चुनेगा। तो ए वन के पास कितने रास्ते हैं, वो कहेगा मेरे पास एन चॉइसेस हैं। And now I approach A two, तो ए टू भी कहेगा कि जहां ए वन गया है मैं वहां भी जा सकता हूं और बाकी जगह भी जा सकता हूं। तो A two will again come up with response saying कि मेरे पास भी एन चॉइसेस हैं। तो ऐसे जो टोटल एम टर्म्स हैं, ये जो टोटल एम टर्म्स हैं, ये सारी की सारी एम टर्म्स क्या कहेंगे, हम सबके पास एन चॉइसेस हैं। तो मैं n into n into n कर रहा हूं कितनी बार, एम टाइम्स। तो शैल आई से मैं इसे क्या लिखूंगा, मैं इसे लिखूंगा n to the power m। कोई परेशानी तो नहीं है। इसका ये मतलब है कि अगर ए में एन एलिमेंट्स हो और बी में एम एलिमेंट्स हो तो टोटल कितने तरीके के फंक्शंस बना सकते हैं, टोटल जो आपके फंक्शंस बनेंगे वो बनेंगे n to the power m। कोई दिक्कत? आई होप ये बात भी अच्छे से समझ आई है। कहीं पर भी कोई डाउट है तो पूछिएगा, लिखिएगा, विल डेफिनेटली रिवर्ट। बट मेरे ख्याल से चीज़ें सॉर्टेड हैं और चीज़ें सुलझी हुई सी समझ आ रही हैं, है ना। अगर मैं एक सीधा सा एक कंक्लूजन देना चाहूँ अभी फ़िलहाल आपको काम काम की बातों का, तो प्लीज़ ये बात याद रखिएगा कि हम आपको IIT-JEE Mains, है ना। आई होप आप भूले नहीं हो। और आपके J double E advanced mathematics subject की स्पेसिफिकली तैयारी यहाँ पर करवा रहे हैं और ये तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी हो रही है। ये बात आप, मेरा यकीन है, सब जानते हैं। मतलब हम सारे चैप्टर्स कर रहे हैं, सारे कंसेप्ट्स कर रहे हैं, उनके हर कैटेगरी के क्वेश्चन, चाहे वो सिंगल करेक्ट हो, मल्टीपल करेक्ट हो, चाहे वो न्यूमेरिकल आंसर टाइप हो, मैट्रिक्स मैच टाइप हो या लिंक्ड कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड हो, जो भी ये दोनों एग्जाम्स पूछती हैं, हर एक चीज़ को प्रॉपरली और थरली पढ़ रहे हैं। इसके साथ साथ क्या, इसके साथ साथ हम चैप्टर जब खत्म होता है तो जे डबल ई एडवांस्ड के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी करते हैं। हमने आपके पूरे सिलेबस को पांच चंक्स में डिवाइड किया है, coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हम खत्म कर चुके हैं और अब हमने कहाँ से शुरुआत की है, अब हमने कैलकुलस पर शिफ्ट हुए हैं। इसी तरीके से चीज़ें फॉलो करेंगे और अच्छे से हर एक चीज़ करेंगे। और सबसे खास, सबसे ज़रूरी बात कि ये पूरी कहानी है आपके लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक hundred percent free of cost quality online education देते हैं। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए भी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। With that let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching this video.